एक सवाल मेरे दिल से है और यह सवाल इसलिए है कि मुझे लगा यह सवाल आपसे पूछना चाहिए, और वो सवाल है कि आजकल कुछ क्रिकेटर्स विज्ञापन में पान मसाले की ऐड कर रहे हैं, पान मसाला बेच रहे हैं, इसमें सीनियर खिलाड़ी भी हैं, इसमें आपके साथ खेले हुए खिलाड़ी भी हैं, क्यों ऐसी आवश्यकता क्यों पड़ गई?
डिस्गस्टिंग एंड डिसअपॉइंटिंग, सिर्फ दो वर्ड कहना चाहूँगा।
आप कह रहे हैं डिस्गस्टिंग एंड डिसअपॉइंटिंग, क्यों?
यस, डिस्गस्टिंग इसलिए क्योंकि मैंने अपने जीवन में कभी ये नहीं सोचा था कि कोई खिलाड़ी एक पान मसाला की ऐड करेगा, और डिसअपॉइंटिंग इसलिए क्योंकि मैं बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ और कहता रहूँगा कि अपने रोल मॉडल बहुत सोच समझ के चुनना। नाम ज़रूरी नहीं है, काम ज़रूरी है। कोई भी हो, आप अपने नाम से नहीं पहचाने जाते, आप अपने कामों से पहचाने जाते हैं। करोड़ों युवाओं को देख रहे होंगे, और पैसा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप किसी पान मसाले की ऐड करेंगे। बहुत और तरीके हैं पैसा कमाने के, और शायद अगर थोड़ा पैसा छोड़ना भी पड़े, क्योंकि आप बहुत युवाओं के रोल मॉडल हैं, तो छोड़ने की हिम्मत होनी चाहिए। और मैं अपने आप को कोई उस शैली में नहीं लेके जाना चाहता। 2018 में जब मैंने स्टेप डाउन किया था दिल्ली कैपिटल्स की कैप्टनसी से, तो मैंने 3 करोड़ रुपए छोड़े थे, और वो 3 करोड़ रुपए मैं ले सकता था, लेकिन मैंने इसलिए छोड़े थे क्योंकि मैं हमेशा ये मानता हूँ, I should only get what I deserve, not what I want. आप पान मसाला की ऐड कर रहे हैं। अमीश जी आप बताइए, अक्षय कुमार ने ऐड करी, फिल्म स्टार ऐड करते हैं तो हम इतना उनके बारे में उनको क्रिटिसाइज करते हैं।
उन्होंने अपोलोजाइज किया था उसे जी,
किसकी अपॉलोजी आई है अभी तक?
शायद ये सुनने के बाद आए।
किसने, किसने इस बारे में बात करी? आप बताइए, आप इतना बड़ा न्यूज़ चैनल लगाते हैं, बताइए एक खिलाड़ी ने बात करी? और आप दे, और आप देशभक्त, आप देशभक्ति की बात करते हैं, आप नेशनलिज्म की बात करते हैं, आप इंडिया फर्स्ट की बात करते हैं, आप देश को महान बोलते हैं, आप भी तो करोड़ों लाखों बच्चों की रोल मॉडल हैं।
क्यों नहीं बात करते लोग, क्यों?
क्या सीख रहे होंगे वो बच्चे? कल अगर 21 साल का बच्चा या 22 साल का बच्चा या फिर कोई युवा खिलाड़ी पान मसाले की आर्ट करने लग जाए, क्या किसी में दम होगा उसको मना करने का? वो भी तो कल उठ के ये कह सकता है कि आप भी तो करते थे, आपने भी तो उस, आपने भी तो करा था, तो आप क्या ट्रेंड सेट कर रहे हैं?
वो दो लेजेंड्स कर रहे हैं,
छोड़ने की हिम्मत,
तो आपके तो दोस्त हैं, फोन उठा के नहीं बोल सकते कि क्यों करा आपने
देखिए वो बहुत पर्सनल है, वो बहुत पर्सनल डिसीजन है। और एक व्यक्ति की सबसे बड़ी शक्ति होती है छोड़ने की हिम्मत। क्या आप में वो शक्ति है कि आप कोई चीज़ छोड़ सकें? लेना तो सब कुछ हर चीज़ चाहता है, शायद मैं भी चाहता हूँ कि मुझे सब कुछ मिल जाए, लेकिन बहुत कम ऐसे व्यक्ति होते हैं जो छोड़ने की हिम्मत रखें। सचिन तेंदुलकर जी ने बोला ना कि उनको कितने 20 करोड़ या 30 करोड़ रुपए ऑफर हुए थे, लेकिन उन्होंने अपने फादर को प्रॉमिस किया था कि मैं कभी भी गुटके की या फिर कभी भी पान मसाले की ऐड नहीं करूंगा।
पान मसाला।
20 करोड़ रुपए छोड़े ना, तभी वो रोल मॉडल हैं। और वो रोल, ऐसे ही रोल मॉडल्स चाहिए।
वाकई ये जो विषय है ये बड़ा इंपॉर्टेंट था, इसीलिए मैंने इस पर आपसे बात
और आपने बहुत अच्छा, क्योंकि मेरे को नहीं लगता कि कोई और मीडिया ने कभी भी ये इस बारे में किसी से कोई सवाल पूछा होगा।
ये नहीं, क्योंकि ये सवाल इसलिए पूछना जरूरी है कि ये जो क्रिकेटर्स हैं ये भारत में एक बड़े रोल मॉडल्स होते हैं। आ, लोग नेताओं से ज्यादा, एक्टर से ज्यादा इन पे भरोसा करते हैं।
और, और आप कभी मौका मिले आपको इंटरव्यू करने का तो आप उनसे भी ये सवाल पूछना।
बिल्कुल मैं पूछूंगा, मेरे को मौका मिलेगा तो मैं जरूर आ, सवाल पूछूंगा। और वो, वो दोनों भी लेजेंड है और मुझे उम्मीद है कि वो निश्चित तौर पर वो भी इसको सुनेंगे। लेकिन अगला सवाल जो मेरा वो है ये कि हम आ, क्रिकेट को लेकर बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन एक खिलाड़ी के तौर पर क्या आपको लगता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में मैच होना चाहिए? What you have to say on this?
नहीं होना, देखिए नहीं होना चाहिए जब तक, और इसके बारे में मेरे को बहुत क्रिटिसाइज़ किया गया है और मैं हमेशा मानता हूं कि कोई क्रिकेट मैच, कोई भी इवेंट हमारे जवानों की ज़िंदगी से बड़ा नहीं है, कोई भी, कोई भी इवेंट। और ये रियलिटी है, किसी तरीके का इवेंट, चाहे वो
आपने जैसे ही बोला उधर से भारत माता की जय के नारे आ गए, यही पब्लिक सेंटिमेंट है।
आ, फिर आप मुझसे अगला सवाल ये पूछेंगे कि क्या पाकिस्तान को इंडिया से वर्ल्ड कप खेलना चाहिए? देखिए, वर्ल्ड कप और बायलैटरल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। बायलैटरल दो देशों के बोर्ड डिसाइड करते हैं, और बहुत बार, बहुत बार अभी जब भारत, अगर पाकिस्तान इंडिया आती है वर्ल्ड कप खेलने के लिए तो फिर ये बोला जाएगा कि देखिए जी आ, फिर से भारत खेलना शुरू हो गया। वर्ल्ड कप और आईसीसी इवेंट्स आईसीसी कंट्रोल करता है, बायलैटरल सीरीज दो बोर्ड्स कंट्रोल करते हैं। तो जहां बीसीसीआई का सवाल है, बीसीसीआई ने अपना स्टैंड बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि बायलैटरल टूर्नामेंट्स नहीं होंगे। आईसीसी इवेंट्स में बीसीसीआई का किसी तरीके का कोई रोल नहीं होता। तो जब ये सोशल मीडिया पे या बाकी जगहों पे बोला जाता है ना कि देखिए फिर भारत ने खेलना शुरू कर दिया, या फिर आ, एक व्यक्ति ने ये बोला था कि नहीं होना चाहिए, वो वहाँ पर कमेंट्री कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी ये है कि आईसीसी में किसी का कंट्रोल नहीं होता,
लेकिन ये पीसीबी बार बार धमकी क्यों देता है, अगर आप नहीं आओगे तो हम भी नहीं आएंगे?
उनकी मर्जी है।
पीसीबी की हैसियत कै, कैसी है वैसे?
देखिए, मैं पीसीबी के बारे में नहीं जानता, और अल्टीमेटली अगर किसी से भी आप सवाल पूछेंगे तो सिर्फ भारत ने नहीं बोला, इनफैक्ट श्रीलंका ने मना कर दिया, अफगानिस्तान ने मना कर दिया कि हम भारत के साथ हैं। अगर आप न्यूट्रल वेन्यू पे खेलना चाहते हैं तो हम न्यूट्रल वेन्यू पे खेलने के लिए राज़ी हैं।
एक सवाल, एक सवाल, पाकिस्तान की टीम आपको बहुत मिस करती है, वो कहती है कि अब gautam gambhir नहीं खेलते हमारे साथ।
नहीं, ऐसे नहीं, नहीं, ऐसे
ऐसा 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 क्यों है? और भारत की टीम भी आपको मिस करती है। अभी irfan pathan की हमने वो बाइट चलाई जिसमें उन्होंने बोला, उन्होंने बोला कि जब भी पाकिस्तान के खिलाफ मैच, मैच होता था हम तो gautam gambhir को खुला छोड़ देते।
नहीं, मैं ये भी, ये झूठ है, मुझसे ज़्यादा लड़ाई तो वो लड़ते थे, क्योंकि दिखाई, दिखाई मेरी लड़ाई जाती थी क्योंकि टीआरपी ज़्यादा मिलती थी।
जी
मुझसे ज़्यादा लड़ाइयाँ तो irfan pathan ने लड़ी हैं।
अच्छा, आप बोलते क्या थे उनको, मतलब अगर बताना चाहे?
और ये सच, आप irfan pathan को किसी दिन शो पे बुलाना,
अच्छा, सबसे ज्यादा लड़ाई तो अफरीदी से हुई आपकी, शाहिद अफरीदी से।
अफरीदी से हुई लड़ाई, लेकिन irfan pathan की तो मुझे लगता है पांच या छह खिलाड़ियों से हो रखी है लड़ाई, लेकिन वो दिखाई नहीं जाती थी।
मेरी लड़ाइयाँ दिखाई जाती है, वही फ़र्क है सिर्फ।
अच्छा, एक बात आपको मतलब बोला जाता था कि पाकिस्तान के मैच में आप एंग्री मैन बन जाते हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने इनफैक्ट मेरी शेन वॉटसन से भी लड़ाई हुई है, शेन वॉटसन से भी, और इनफैक्ट शेन वॉटसन की लड़ाई के बाद तो मैं मैन ऑफ द सीरीज़ मैंने खोई थी अपनी, मैन ऑफ द सीरीज़ खोई मैं।
नहीं, वो पता है मुझे, तो गुस्सा नाक पर रहता है आपकी।
नहीं, ऐसा ऐसा गुस्सा नाक पे नहीं रहता कि आप जीतने के लिए खेलते हैं, और जीतने के बाद कभी मेरी ऑफ द फील्ड किसी से लड़ाई नहीं हुई।
देखिए, शेन वॉटसन की लड़ाई की उतनी चर्चा नहीं होती जितनी पाकिस्तान कहते हैं।
हाँ, क्योंकि।